Welcome student, मैं हूं Tande sir. Tande sir technical channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, airport authority of India limited के द्वारा रिसेंटली वैकेंसी जारी की गई है और इसमें आप देखेंगे कि AIASL Jaipur airport recruitment 2024, जिसकी सैलरी 24,960 रुपये है और इसमें airport authority of India limited के द्वारा रिसेंटली डायरेक्ट भर्ती निकाली गई है। इसमें सीधे डायरेक्ट आपका रिटन टेस्ट होगा और पर्सनल इंटरव्यू होगा, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट इसमें निकाली गई है। AIASL Jaipur airport recruitment 2024, इसमें AI airport service limited के द्वारा फॉर्मली इसमें air India air transport service limited के द्वारा, मतलब AIASL, जिसे air India air transport service limited के नाम से जाना जाता है, उसके द्वारा wishes to fill in existing vacancies as per the estimate requirement to maintain a wait list for the vacancies arising in future. The Indian national male and female who meet the requirement stipulated as mentions men may apply for various posts of Jaipur Airport Authority of India Limited for post of fixed contract basis for 3 years. तो ये 3 साल के लिए Jaipur airport authority of India limited vacancy जारी कर रही है और इसमें देखेंगे आप तो which may be renewed subject to their perform and their requirement for AI airport service limited. Internal candidate may also be apply. तो इसमें <clears throat> एक चीज़ निकल के आती है कि ये 3 साल के कॉन्ट्रैक्ट के लिए होगा। दूसरा, इसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा, इसमें रिटर्न एग्जाम नहीं होगी, डायरेक्ट इंटरव्यू बेस पे ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको इसका बेनिफिट पहले मिल सकता है। और इसमें the number of vacancies given below the indicative and any vary as per the operational requirement. दोस्तों, यहाँ पर डिफरेंट टाइप के पोस्ट आप देखेंगे तो स्टेशन जो है वो जयपुर स्टेशन के लिए है और इसमें पोजीशनिंग देखेंगे, number of post junior officer, technical officer की वैकेंसी, इसमें 2 पोस्ट जारी की गई है। यदि आप देखें वॉक इन इंटरव्यूज तो इंटरव्यू की डेट दी हुई है 8/5/2024 9:30 बजे से और एड्रेस इसका दिया हुआ है Madhyavarta aviation academy 102 Vinayak plaza, doctors colony, Buddh Singhpura, Sangarh Jaipur. तो इसका जो एड्रेस है ये सनगढ़ जयपुर बुद्धपुरा, तो ये थोड़ा सा याद रखेंगे, इसका एड्रेस जो दिया हुआ है इसी एड्रेस पर जाके आपको इंटरव्यू देना होगा। हाँ, सेकंड में है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव 21 पोस्ट है। इसका भी जो वॉक इन इंटरव्यू डेट है ये 9/5/2024 को है, 9:30 बजे से इसमें इसका इंटरव्यू चालू हो जाएगा। तीसरा है जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव 21 post है, इसमें भी इसका भी टाइम सेम है, एड्रेस भी वही है। जो आपके इंटरव्यू का जो शेड्यूल है वो अलग अलग जारी किया गया है, बट एक ही डेट में पूरे इंटरव्यूज नहीं होंगे, सबका शेड्यूल अलग अलग है। जैसे 8/5 को जूनियर टेक्निकल ऑफिसर का है, 9 तारीख को कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव का है, जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव का भी 9 तारीख को ही है, 9 मई को, और रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव का 18 तारीख को है, और इसमें सॉरी 18 पोस्ट है, और 10 तारीख 10/5/2024 को इसका इंटरव्यू है, और इसमें लगभग 9:30 बजे से आपका इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा 12:30 बजे तक। एड्रेस सेम रहेगा। Utility agent cum ramp driver की 17 पोस्ट है, ये भी 10 तारीख को ही इंटरव्यू होगा इसका। और जो हैंडीमैन होता है इसमें 66 पोस्ट है, और ये 11/5/2024 को इसका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा, और 9:30 बजे से 12:30 के बीच में इंटरव्यू होगा। तो लगभग यहाँ पर जो नंबर ऑफ पोस्ट वैकेंसीज है ये बल्क पावर में है, 66 टोटल। इसमें देखेंगे 17, 18, 21, 21 एंड 2, तो टोटल मिला के अच्छी सैलरी है और पोस्ट भी बल्क पावर में है। जो कैंडिडेट अभी तक गए नहीं हैं या इसका जो इंटरव्यू है वो किस टाइप से होगा, थोड़ा हम इस पर चर्चा करेंगे। रिक्रूटमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है AI airport service limited Jaipur, और टोटल टाइप है फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। 3-3 साल के बॉन्ड भराए जाएंगे, 3 साल बाद ऑटोमेटिक रिन्यूअल उसे कर दिया जाता है, रिन्यू। 145 टोटल पोस्ट है इसमें। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में देखेंगे तो 10th, 12th, ITI, diploma और ग्रेजुएट है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो वॉक इन इंटरव्यू होगा, और डेट ऑफ इंटरव्यू है 8 से 11 के बीच में, मतलब 8 मई से 11 मई के बीच में ये होगा। इसका PDF आप हमारे पास से प्राप्त कर सकते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। एयर इंडिया जयपुर वैकेंसीज की बात करें तो जूनियर टेक्निकल ऑफिसर की इसमें 2 पोस्ट है, कस्टमर एग्जीक्यूटिव की 21, एक 21 एग्जीक्यूटिव की, फिर 18 रैंप एग्जीक्यूटिव, 17 है यूटिलिटी रैंप ड्राइवर और 66 हैंडीमैन की है। तो इसमें टोटल 140, इसमें टोटल जो पोस्ट डिक्लेयर है वो उसमें कम या ज़्यादा हो सकता है, लेकिन पोस्ट में मैक्सिमम इंक्रीमेंट ही होता है, मतलब इंक्रीज ही होता है, डिक्रीज नहीं होता। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बात करें तो जूनियर टेक्निकल ऑफिसर में इसमें दिया है full time bachelor engineering Mechanical, automobile, production, electrical, electronics, electronics and telecommunication engineering recognise university से होना चाहिए। एग्जीक्यूटिव सर्विस से ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका, ठीक है। 10+2+3 पैटर्न्स में, इसमें जूनियर कस्टमर सर्विस में 10+2 फ्रॉम the recognise board से होना चाहिए, 10वीं 12वीं, ठीक है। रैम सर्विस एग्जीक्यूटिव में देखेंगे तो ITI और NCVT वाले जो कैंडिडेट है, जैसे कि ITI किस किस से होना चाहिए, मोटर व्हीकल, ऑटो इलेक्ट्रिकल से, एयर कंडीशनिंग से और डीजल मैकेनिक से या फीटर से, वेल्डर से, वो भी NCVT में ही होना चाहिए। तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी, या 3 year diploma mechanical, electrical, production, electronics, तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर या तो पॉली हो या तो फिर ITI हो, जिसके पास पॉली है ITI है वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ठीक है। उसके बाद यदि हम देखें तो रैंप कम ड्राइवर के लिए है 10th पास होना चाहिए, हैंडमैन के लिए 10th पास स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है। कुछ टेक्निकल कोर्सेज सर्टिफिकेट हैं तो बहुत अच्छी बात है। अब ये AIASL recruitment upper age limit दी हुई, इसमें जनरल के लिए 28 साल है, OBC के लिए 21 साल है और ST के लिए 33 साल है। अब ये एज का क्राइटेरिया देख लीजिए, कैटेगरी वाइज इसमें छूट भी मिल सकती है। तो इसमें कुछ नहीं करना है आपको। AIASL Jaipur recruitment की जो सैलरी है सबकी अलग अलग सैलरी दी हुई है। जैसे जूनियर ऑफिसर टेक्निकल की 29,000 है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की 24,000 है, जूनियर सर्विस एग्जीक्यूटिव की 21,000 है, रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव की 24,000 है और यूटिलिटी एजेंट रैंप ड्राइवर की 21,000 है, जिसमें हैंडमैन की है 18,840 रुपये। तो डियर कैंडिडेट, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, आपको पूरा डॉक्यूमेंट लेकर एक सेटअप तैयार करके लेके जाना है और वहाँ पर जिस डेट में आपको बुलाया गया उस डेट में, उस एड्रेस में, वेन्यू में आपको पहुँचना है और आपको इंटरव्यू देना है। इंटरव्यू में जो सिलेक्शन जिसका होगा उसको जॉब मिलेगी। तो डियर स्टूडेंट, ये थी मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।